Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो ये जो वीडियो है ये डाउट सेशन है। कई लोगों को कई प्रकार के डाउट्स आ रहे हैं जिन्होंने कमेंट में मुझसे पूछा, कई लोगों ने मुझे ईमेल भी किया है। तो कई लोग कह रहे हैं कि आ, क्या ये नोटिस जो आया है ये फेक है या फिर रियल है। ठीक है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और कई लोगों का मानना है कि ये कौन सा वाला एग्ज़ाम है, जो नवंबर में नहीं हुआ था वो वाला या फिर जून वाला एग्ज़ाम है। और और का जो डाउट है वो ये है कि क्या सभी स्टूडेंट्स को दोबारा से अप्लाई करना होगा या जिन्होंने कर दिया है उनको क्या करना है। ठीक है, ये भी हम डिस्कस करेंगे। और जेआरएफ क्वालिफाई का जो रेशियो रहेगा वो कितना रहेगा वो हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, हमेशा छः परसेंट रहता था तो इस बार कितना रहेगा, बारह परसेंट रहेगा या अट्ठारह परसेंट रहेगा, ये हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही अपडेट वीडियोज़ आपको मिलते रहें। और कल से जो है UGC NET paper 1 से रिलेटेड आपको Current Affairs और हर एक टॉपिक्स पर रिवीजन वीडियोस मिलनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, कई लोग कह रहे हैं कि ये जो नोटिस है वो फेक है, तो मैं आपको बता दूं ये नोटिस जो है, देखिए सबसे पहले मैं अपनी बताऊं तो मैं पहले इसे हर जगह चेक करता हूं, ठीक है, तब जाके मैं आपके सामने कोई भी नोटिस है जो लेके आता हूँ। ठीक है, आप ट्विटर पे जाके देख सकते हैं, इस समय ट्रेंड कर रहा होगा ये। और उसके बाद आप UGC net की वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर भी चेक कर सकते हैं। और ये जो नोटिस है मैंने वहीं से डाउनलोड किया है। ठीक है, तो ये बात तो क्लियर है कि ये रियल नोटिस है। ठीक है, ये रियल नोटिस है, आज ही जारी किया गया है दस तारीख को। ठीक है, ये फेक नहीं है, पहला पॉइंट। ठीक है, और जो दूसरा सवाल आ रहा था वो ये आ रहा था कि ये कौन सा वाला एग्ज़ाम है। देखिए, दिसंबर 2020 में जो net का एग्ज़ाम होने वाला था वो नहीं हुआ था, ठीक है, कोविड के कारण। फिर दिसंबर का जो एग्ज़ाम था वो जून में कराने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, लेकिन जून में भी जो कोविड के कारण जो है इसको कैंसिल किया गया था। ठीक है, कोविड के कारण इसको कैंसिल कर दिया गया था। तो अब जो है, अब जो एग्ज़ाम हो रहा है एनटीए के द्वारा, ये मर्ज वाला एग्ज़ाम, मर्ज एग्ज़ाम है। मर्ज का मतलब होता है कि अब जून में जो हो, होना था एग्ज़ाम और जो दिसंबर में होना था उन दोनों को मर्ज करके लिया जा रहा है। ठीक है, ये नवंबर 2021 वाला फॉर्म नहीं है। ठीक है, नवंबर 2021 वाला फॉर्म नहीं है, ये दिसंबर 2020 और जून 2021 में जो एग्ज़ाम होने वाला था उसी को मर्ज करके जो है लाया गया है। ठीक है, तो ये डाउट जो है आपका इसमें क्लियर हो जाता है। ठीक है, क्योंकि एनटीए ने कहा था कि वो दिसंबर वाला जो साइकिल है वो जून में कंप्लीट करेगी, तो जून वाला कब करती? ठीक है, तो दिसंबर वाला भी नहीं हुआ जून में और जून वाला भी नहीं हुआ, तो इस कारण अब इसे मर्ज कर दिया गया है। तो दोनों जो है एग्ज़ाम अब एक ही एग्ज़ाम में होंगे, ठीक है। तो ये डाउट था, तो ये क्लियर है। नेक्स्ट जो डाउट आ रहा है, क्या अप्लाई दोबारा करना होगा? तो मैं बता दूं, जिन लोगों ने जून में अप्लाई किया था, ठीक है, फीस वगैरह सब पेड पे कर दी थी, उन्हें जो है अब दोबारा अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं नोटिस में साफ साफ लिखा हुआ है कि candidate who have registered for the UGC NET of December 2020 cycle, यानी कि जून में अगर आपने जो रजिस्टर्ड किया है सिर्फ, लेकिन अगर आपने पूरी तरह से अपना जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया है, तो आप जो है उसे कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया है, सब कुछ एप्लीकेशन अपना कंप्लीट कर दिया है, तो आपको दोबारा से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगर आप दोबारा अप्लाई कर देते हैं तो हो सकता है कि आपका एप्लीकेशन कैंसिल भी हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है इसमें, ठीक है। तो नए कैंडिडेट्स को अप्लाई नहीं करना है, और अगर कोई नया कैंडिडेट्स है जो अप्लाई करना चाहता है तो वो कर सकता है, ठीक है, 10 अगस्त से लेकर के 5 सितंबर के बीच में। जिसने जून में जब रजिस्ट्रेशन हुआ था वो नहीं कर पाया, किसी कारण से भूल गया, ठीक है, तो अब वो शुरू से जो है रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड अपना रजिस्ट्रेशन कर सकता है इसमें, ठीक है। दोबारा से पोर्टल खुलेगा पूरा का पूरा, और फिर भी अगर कोई मिस्टेक हो जाती है, कोई करेक्शन हो जाती है उसमें, तो आप उसे सुधार भी सकते हैं 7 सितंबर से लेकर के 12 सितंबर तक, ठीक है। और अब बात आती है कि क्वालिफाइंग रेशियो क्या होगा, क्योंकि दिसंबर और जून का जो एग्ज़ाम था वो एक ही एग्ज़ाम में लिया जा रहा है, तो फिर अब रेशियो क्या रहेगा इसका। हालांकि होना तो चाहिए 12% का, क्योंकि हर एग्ज़ाम में 6% जो है जेआरएफ क्वालिफाई करते हैं लोग, ठीक है, जेआरएफ और net जो है क्वालिफाई करते हैं, ठीक है। तो अब इसमें क्या है कि अब जो रेशियो होना चाहिए वो डबल होना चाहिए, लेकिन अभी इस बारे में जो है क्लियर कंफर्म नहीं किया गया है। आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है the slot of JRF of both UGC NET of December 2020 and June 2021 cycle will be merge, ठीक है ना, ये मर्ज हो गया एग्जाम। वाइल जबकि methodology methodology for subject wise cum category wise allocation of JRF shall remain unchange, ठीक है, अनचेंज वर्ड डाल के इसमें जो है थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया है, ठीक है। तो देखते रहते हैं, तैयारी अपनी आप जारी रखें, और किसी भी प्रकार की अगर कोई और अपडेट आती है तो मैं जो है आपको बताऊंगा, ठीक है। हालांकि मान के चलें कि 12% जो है इस बार भी क्वालिफाइंग रेशियो रहेगा ही रहेगा एन टी एन टी ए की तरफ से, ठीक है, जब दो एग्जाम्स को एक, एक साथ मर्ज किया जा रहा है तो। और इसी प्रकार की अगर और भी अगर कोई आपका डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं UGC net paper 1 के लिए तो आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं। हर एक टॉपिक पर UGC net paper 1 के हर एक टॉपिक पर आपको वहाँ पर वीडियोस मिल जाएगी। कई सारी वीडियोस जो है रिवीजन वीडियोस है जिसमें आपको MCQ मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप पहले की और वीडियोस को देखेंगे तो हर एक टॉपिक को जो है उसमें अच्छे से एक्सप्लेन करके भी समझाया गया है। और कल या परसों से आपको जो है नई वीडियोस मिलना शुरू हो जाएगी, रिवीजन वीडियोस और करंट अफेयर की वीडियोस। सो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ठीक है, तो प्रिपरेशन अपनी जारी रखें और किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर देखें। ठीक है, और लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ठीक है, UGC NTA NET paper 1 के नाम से हमारी प्लेलिस्ट है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो सीधा आप हमारी प्लेलिस्ट पे चले जाएंगे। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है और अगर आप हमारी जो है चैनल के माध्यम से जाना चाहते हैं तो भी जा सकते हैं। स्टडी विद अस यूट्यूब पे सर्च मार के आप उस चैनल पे क्लिक करें और प्लेलिस्ट पे जा जाएंगे जब आप लोग तो प्लेलिस्ट में भी आपको जो है हमारी UGC net paper 1 की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.